आगे चलते हैं हम पेज नंबर सत्तर की ओर। इसमें आप देख पा रहे हो एक तरफ एक लड़की है, एक लड़का है। पहले हम इसका तीसरा क्वेश्चन करते हैं, क्या लिखा हुआ है इसको समझते हैं। इस पैटर्न को पूरा करो। किस पैटर्न को पूरा करो? ये जो नीचे दिख रहा है ना आपको, ये पीला रंग और ये इसको आप भूरा सा रंग कह दोगे, ये जो पैटर्न बना हुआ है इसको पूरा करना है। अब पेज नंबर सत्तर, लेकिन ये हम पेज नंबर सत्तर कर रहे हैं, यहाँ गलती से लिखा गया है, यहाँ पर आएगा अड़सठ। यहाँ पर सब बच्चों ने ठीक करना है इसको, यहाँ लिखना है अड़सठ। मैं लिख देती हूँ अड़सठ नंबर पेज, ये सत्तर नंबर पेज नहीं आएगा, पर दिए गए पैटर्न को देखो, ठीक है। दोनों में छह किनारे वाली आकृतियाँ हैं, पर दोनों में क्या अंतर है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ, इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पर देखो, ये कितने किनारे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः है ना, ये हो गया छः किनारे वाली, छः किनारे वाली, छः। इनके बीच में देखो ये चीज़ देख पा रहे हो, ये कितने किनारे वाली है, एक दो तीन, तीन किनारे वाली है ना, एक दो तीन, जिसको हम त्रिभुज कहते हैं। तो पहले छः किनारे वाली आकृति, फिर तीन किनारे वाली आकृति, फिर छः किनारे वाली, फिर तीन किनारे वाली, फिर छः, ऐसे आएगा। तो दोनों में क्या फ़र्क है, इसमें क्या है, तीन किनारे वाली और छः किनारे वाली दोनों आकृतियां हैं। और जो पेज नंबर अड़सठ पे बता रहे हैं, हम अड़सठ पे चलते हैं। यहाँ पर हमें एक ये टाइलों का पैटर्न दिया था, इसके कितने किनारे थे, एक दो तीन चार पाँच छः, ये भी छः थे। लेकिन यहाँ पर देखो सारे छः किनारे वाली आकृति जुड़ी हुई है, उसमें तीन किनारे वाली आकृति भी जुड़ी हुई है। ये दोनों में फ़र्क है। तो हमसे ये पूछा था, पहला तो ये क्वेश्चन था कि इस पैटर्न को पूरा करो, और दूसरा था ये पेज नंबर अड़सठ और पर दिए गए पैटर्न को देखो, छः किनारे वाली आकृतियाँ हैं और इस पैटर्न और उस पैटर्न में क्या अंतर है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, पहले मैं इसका उत्तर लिख देती हूँ, दोनों में क्या अंतर है। पहले मैं रंग बदल दूँ, दोनों का अंतर इसमें छः किनारे वाली आकृति के साथ साथ के साथ साथ तीन किनारे वाली तीन किनारे वाली आकृति भी है, ये लिख देंगे ना हम, और उसमें नहीं है, यही दोनों में फ़र्क है ना। अब चलिए हम इस आकृति को पूरा करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है, पिंक, यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये पिंक कलर है, तो हम यहाँ पर पिंक करेंगे। चलिए करते हैं। यहाँ से मैं पिंक कलर उठा लूँ पहले, कौन सा है पिंक कलर, ये रहा, ठीक है। यहाँ पर बड़ी सफाई से करना है, मैं आपको सिर्फ इशारा दूंगी, भरना आपने है, इसको अच्छे से भरना है। पहले आउटलाइन बनानी है, फिर उसको अच्छे से भरना है। ये हमने कर दिया, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर ये वाला ना ही बाहर जाए और ना ही अंदर छूटे, इसको कर देंगे। मैं एक आपको एक इशारा दे रही हूँ कि यहाँ पर हमने पिंक भरना है, ये भर देते हैं हम। उसके बाद ये पिंक हो गया। आगे छठभुज में हमने क्या है, पीला रंग भरना है, तो हम पीला रंग ले लेते हैं। ये रहा हमारे पास पीला, यहाँ से लेकर यहाँ तक छः किनारे वाली आकृति बनानी है ना, यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ। अब इसमें हम पीला रंग कर देंगे और अच्छे से कर देना है आपने, ताकि आपका बाहर ना निकले। मैं एक दो आपको अच्छे से करके बता रही हूँ ताकि आपको समझ आए कैसे पैटर्न बनेगा। इसी तरह यहाँ पर भी किनारे पे भी आप इसको मोम वाले रंग से भी भर सकते हो, स्केच वाले रंग से भी भर सकते हो। आप देख पा रहे हो मैंने ये पीला कर दिया है, जहाँ रह गया है आपने अपना बुक में सुंदर भरना है। मैंने ये जल्दी जल्दी में भर के बता दिया है आपको, ठीक है। ये पीला हो गया। उसके बाद अगला फिर पिंक करना है, हम पिंक कलर कर लेंगे, सिलेक्ट कर लेते हैं पिंक कलर, और ये वाला यहाँ पर, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पिंक आएगा और यहाँ पर ये पिंक आएगा। चलिए हम इसको भर देते हैं। जैसे जैसे दिया गया है वैसे वैसे भरेंगे तो हमारा ये पैटर्न अपने आप ही बन जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। चलिए मैं पहले ये भर के दिखा देती हूँ। ये हमारा पिंक हो गया है ना, आपका बिल्कुल ना छूटे, सफाई से करोगे तो सफाई से हो जाएगा। उसके बाद अगले में हमने येलो भरना है, तो यहाँ पर हम पीला सेलेक्ट कर लेते हैं और ये छठभुज बनानी थी ना, तो हमने जितनी भी बची हुई है इसमें पीला ही भरा जाएगा।
इसको हम पीला कर देते हैं। ये हमारी ये पैटर्न बन गया है ना ऊपर वाला। अब नीचे वाली लाइन में चलते हैं। यहाँ पर आप देखना, यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो ये पिंक है तो यहाँ पर भी पिंक होएगा। चलिए पहले हम इसको पिंक कर देते हैं। ये देखो यहाँ पर इतना पिंक करना है, कहीं छूटे ना, ठीक है। उसके बाद इधर क्या आएगा, पीला आएगा। हम पीला रंग सिलेक्ट कर लेते हैं और ये पर यहाँ पीला आएगा इतना। इसको हम फटाफट से पीला कर देते हैं। मैं आपको बस इंडिकेशन दे रही हूँ ताकि आपको पता चल जाए। यहाँ हमने पीला रंग कर देना है। ये आपका पीला रंग हो जाएगा। उसके बाद इधर देखेंगे क्या रह गया है। यहाँ पर पिंक कलर आएगा, हम पिंक कलर कर देते हैं। ये देखो इसके नीचे पिंक आना चाहिए था, हम पिंक कर देते हैं। अब उसके बाद में यहाँ पर पीले रंग की षटभुज आएगी तो हम पीला रंग ले लेते हैं। ये यहाँ पर पीला रंग आएगा, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ। इसको हम पीले रंग में कर देते हैं। आप सफाई से करोगे तो बहुत अच्छी बनेगी ये और बिल्कुल सुंदर बनेगी, जैसे बुक में दी हुई है उससे भी ज़्यादा सुंदर। ये पीले रंग की षटभुज बन गई है। और ध्यान रखेंगे बीच में कहीं भी ये छूटे ना, इसको ध्यान से भर देना है आपने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पिंक कलर आएगा आगे, तो हम पिंक कलर ले लेते हैं और ये पिंक कलर का भर देते हैं। ये हो गया। नीचे भी ये पिंक आएगी, यहाँ पिंक कर देते हैं।
ये पिंक हो गए हैं। उसके बाद इसके साथ यहाँ पीले रंग में आएगी तो हम पीला कर देते हैं। यहाँ पर पीले रंग की आएगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो इसको हम पीला रंग कर देते हैं। किनारे पर बड़ा ही ध्यान से करना होता है। ये देखो हमने पीला रंग कर दिया है। अब उसके बाद यहाँ पर पिंक कलर आएगा, यहाँ हम पिंक कलर सेलेक्ट कर लेते हैं, ये यहाँ पर, और इसको सफाई से भर दोगे। मैं आपको जल्दी से करके दिखाती हूँ। और ये नीचे भी पिंक आएगा, ये हो गया है। उसके बाद यहाँ पर जो थोड़ा सा बचा है उसको आप येलो कर दोगे, ठीक है। उसके बाद हम नीचे वाले में चलते हैं, यहाँ देखेंगे तो यहाँ हमारा क्या आएगा, पिंक आएगा। हम यहाँ पिंक भर देते हैं। ये यहाँ पर हमारा पिंक कलर आएगा, यहाँ पर भी पिंक आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर भी पिंक आएगा, यहाँ पर भी पिंक आएगा। पहले मैं इनमें पिंक भर के दिखाती हूँ आपको। ये भी आएगा पिंक, यहाँ पर भी पिंक आ गया ना, मैंने निशान लगाया हुआ है। और यहाँ पर भी पिंक कलर आएगा, इसको भर देती हूँ मैं। अब बीच का हमारा येलो कलर आना था, मैं येलो कलर ले लेती हूँ। ये यहाँ पर येलो भरना था, हम बड़े ही ध्यान से भर देंगे। ये इस तरह से हमने पीला रंग भर दिया है। उसके बाद यहाँ पर भी हमारा पीला रंग आएगा, हम पीला रंग कर देते हैं। ये इतना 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 इतना, ये पीला कलर आएगा। यहाँ पर भी पीला कलर आएगा, मैं जहाँ जहाँ निशान लगा रही हूँ वहाँ पीला रंग आना है। उसके बाद यहाँ पर भी पीला रंग आना है। चलिए पहले मैं इसमें भर देती हूँ। ये मैंने पीला रंग कर दिया। उसके बाद यहाँ निशान लगाया था, यहाँ पर भी पीला रंग कर देते हैं।
ये पीला रंग हो गया हमारा। उसके बाद यहाँ पर भी था, इसको पीला रंग कर देती हूँ। ये हो गया। अभी हमारा पिंक रंग लेना है, हम पिंक कलर का रंग ले लेते हैं और यहाँ जो बचा हुआ है इस पे कर देते हैं। ये हमने पिंक कर दिया है। बड़ी ही सावधानी से करना है। इसको भी कर देंगे हम। यहाँ जो बचा हुआ है इस पे भी पिंक करना है और यहाँ जो बचा हुआ है यहाँ भी पिंक करना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ आप देखोगे ये षटभुज छूट गई थी थोड़ी सी, इस पे हमने पीला रंग भरना है, ये हम भर देंगे। अब मैं आपको ये आकृति दिखाती हूँ जो हमने भरी है। यहाँ आप देख रहे हो ये हमने आकृति बहुत ही सुंदर से पूरी कर ली है। इस तरह से हमारा प्रश्न नंबर तीन पूरा हो जाएगा। अब चलते हैं हम प्रश्न नंबर चार पे, ध्यान से देखेंगे। ये है एक लड़की, इसका नाम है खुशबू। क्या नाम है? खुशबू। और हरीज, ये कहाँ है हरीज? ये इस लड़के का नाम है। यहाँ आप देख पा रहे हो ये जो लड़का है इसका नाम हरीज है। ये दोनों बातें कर रहे हैं। क्या बातें कर रहे हैं, आइए पढ़ते हैं। खुशबू और हरीज आगरा में रहते हैं। एक दिन वे ताजमहल देखने गए। ताजमहल के फर्श पर नीचे दिखाया गया पैटर्न बना था। ये पैटर्न है, देखो एक ये छः किनारे वाली आकृति है, इसको आप गिनोगे छः है। मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखाऊं, ये देखो, अगर आप ध्यान से देखो एक दो तीन चार पाँच छः, और ये भी छः हैं। इधर से आप ध्यान से देखो, यही वाली ये है ना, दिखाती हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि जो टाइलें हैं वो छः छः किनारे वाली हैं। ये भी, ये भी, ये भी, एक लेटा के रखी हुई है, एक खड़ी, एक लेटा के एक खड़ी, लेकिन दोनों में क्या फ़र्क है, ये थोड़ी सी पतली दिख रही है और ये इसका साइज मोटा है, ये पतली है, ये मोटी है। इस तरह से इनको लगाया गया है। दो अलग-अलग टाइलें हैं और थोड़ा सा पतले मोटे का फ़र्क है अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो। इसमें ये लड़की क्या कह रही है, मुझे इस पैटर्न में दो अलग-अलग तरह की टाइलें दिख रही है, क्या आपको भी दिखी है बच्चों? मुझे तो दिखी है, हाँ ठीक है। उसके बाद क्या कह रहे हैं, ये लड़का क्या कह रहा है, देखो मुझे लगता है कि केवल एक ही तरह की टाइल का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन हमें क्या पता चला है, अलग-अलग तरह की टाइलें लगी हैं, हमने ध्यान से देखा है। तो हम इसका उत्तर क्या लिख देंगे, हम इसका उत्तर लिखते हैं, हाँ अलग-अलग तरह की टाइलें हैं। अलग, क्या पूछा था, तुम्हें क्या लगता है, अपने दोस्तों से बातचीत करो भी, अलग-अलग तरह की टाइलें हैं। मुझे लगा है हाँ अलग-अलग तरह की टाइलें हैं, दोनों छः किनारे वाली है लेकिन दोनों अलग-अलग हैं। ठीक है, ये हमने लिख दिया है, परंतु दोनों क्या है, छः किनारे वाली है, यानी कि षटभुज है। इस तरह से पेज नंबर70 का काम पूरा हो गया। अब चलते हैं हम पेज नंबर71 पर। ध्यान से देखना है क्या दिया हुआ है, किस स्टाइल में टाइल, यानी कि टाइलें अलग-अलग तरह की दी हुई है। ये पैटर्न इस टाइलों से बना है, ये एक समचतुर्भुज है ना, इस तरह की टाइलों से बना है। इस पैटर्न में तीन रंगों का इस्तेमाल किया गया है ताकि यह सीढ़ियों जैसा दिखे। आप इसमें देखो तीन रंग इस्तेमाल हुए हैं, क्या है, ऊपर है हरा, यहाँ भूरा और यहाँ संतरे। तो देखो ये एक पैटर्न बना दिया है। दूसरी टाइलें देखते हैं, ध्यान से देखते हैं। जब दो रंगों का इस्तेमाल किया तो यह पीले और नीले फूलों का एक अलग पैटर्न बन गया। इसमें देखो दो है, पीला फिर नीला, ये दोनों साइड नीली कर दी, ये दोनों साइड नीली, ये पीली हो गई, ये दोनों साइड नीली, ये पीला। तो ये एक तरह का एक, यहाँ पर आप नोटिस कर पा रहे हो तो देखो फूल बन रहे हैं, ध्यान से देख रहे हो, ये भी एक फूल बन रहा है, यहाँ पे देखो फूल नीले रंग का, यहाँ पर भी देखो नीले रंग का फूल, जहाँ जहाँ मैंने गोले लगाए हैं वो फूल बन रहे हैं। ठीक है, अब क्या करना है, अलग अलग रंगों, अलग अलग रंगों के मेल से अपने पैटर्न बनाओ। अब तुम्हें क्या है, ये डिजाइन दे दिया, दो डिजाइन दे रखे हैं, ध्यान से देखो, इन दोनों में तुमने क्या है, सिर्फ रंग भर के अलग अलग डिजाइन निकालना है। चलिए हम इसको करते हैं। पहले मैं इसको करना शुरू करती हूँ एक पैटर्न को। तो मैं पहले इसमें क्या कर देती हूँ, नीला रंग ऊपर ऊपर के ये जो किनारे हैं इसमें नीला रंग कर देती हूँ। ये जो ऊपर ऊपर का दिख रहा है ना, इसमें नीला और इसमें दूसरा रंग करूँगी, जो नीचे अड्डे वाले हैं दूसरा। चलिए करते हैं, कैसे करेंगे। पहले मैं नीला रंग ले लेती हूँ, नीला ले लिया, ब्रश मोटा ले लेती हूँ, इनमें ध्यान से भरना है। आपने मोम वाला रंग लेना है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, ये नीला भर दिया, मैं सबके बॉक्स पे ऊपर नीला रंग भर देती हूँ पहले। ये नीला हो गया, ये नीला हो गया। आपने ध्यान से करना है कि बाहर ना जाए, मेरा रंग इसलिए जा रहा है, मैं हाथ से कर रही हूँ, ठीक है। ये नीला हो गया। फिर इसमें भी हम नीला रंग भर देंगे। पहले हम किनारे पे भरते हैं, फिर उसके बाद बीच में भरते हैं, ताकि किनारे पर बाहर ना फैले। इसको भी नीला कर देंगे, ठीक है। इसको भी नीला कर देंगे। आप अपनी पसंद कोई भी रंग कर सकते हैं, मैं नीला कर रही हूँ, आपको जो रंग पसंद हो वो कर सकते हो। ये नीला हो गया, यहाँ पर भी नीला कर देंगे, ये भी नीला कर देंगे, इसको भी नीला कर देंगे, इसको भी नीला कर देंगे। आप ऐसे करते जाओगे तो अपने आप सुंदर सा डिज़ाइन बन के आएगा। इसको भी नीला। और कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैं डिज़ाइन बता रही हूँ वही करो, आप अपने दिमाग से कोई और डिज़ाइन भी बना सकते हो। ये नीला हो गया, ये भी नीला कर दिया हमने, ये भी नीला कर देंगे। ये लास्ट वाली लाइन रह गई है, ये भी नीला कर देंगे। ये नीला हो गया। कहीं छूटे ना, ध्यान से करना है आपने। ये भी नीला कर देना है और ये भी नीला कर देना है। अब देखो हमने नीला करते ही कितना सुंदर लग रहा है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, मैं दूसरा कलर ले लेती हूँ, जैसे मैंने ये संतरी ही ले लिया। अब जो डब्बे बच गए उस पर मैं ये संतरी रंग कर देती हूँ। ध्यान से करेंगे, ठीक है। आप चाहो तो इसको दो रंग से कर सकते हो, मैंने इसी से कर रही हूँ। आप अच्छे से उस बॉक्स में भरोगे, ब्लैक लाइन दिखेगी तो आपका और सुंदर लगेगा। ये हो गया। ऐसे तीखे से बनेंगे ना तो बॉक्स बड़े सुंदर निकल के आएंगे। ये भर दिया, ये भर दिया, ये भर दिया। आप चाहो तो इनमें तीन रंग भी भर सकते हो। ये भर दिया। मैं सिर्फ अभी ये कर देती हूँ, आपने रंग भर देना है ताकि ये सुंदर लगे। जो मैंने बॉक्स बनाए हैं उसमें हम संतरी रंग भर देंगे।
तो ये बॉक्स से सुंदर बन जाएंगे। इनमें आप रंग भर दोगे तो ये एक सुंदर सा वो आ जाएगा। मैंने रंग नहीं भरा है, आपको इशारा दे दिया है क्योंकि रंग भरने से ये थोड़ा वो हो रहा है मेरे में। तो आप इस तरह से भरेंगे, ये सुंदर सा डिज़ाइन बन जाएगा। दूसरे में आप क्या कर सकते हैं, ध्यान से देखेंगे आपने क्या करना है। जैसे मान लो मैं एक रंग लेती हूँ, पहले कोई सा भी पर्पल रंग ले लिया है, ठीक है। इसमें काली पट्टी को नहीं रंग होना चाहिए, ये रंग कर देती हूँ। फिर उसके बाद इस पे भी यही रंग कर देती हूँ। काली वाली लाइन दिखेगी ना तभी सुंदर लगेगा। उसके बाद इस पे भी यही कर देती हूँ, ठीक है। उसके बाद ये वाला हो गया है, ये डब्बा छोड़ के इस पे भी यही रंग करना है। ये हो गया, ये हो गया, ये वाले बॉक्स पे भी हमने यही रंग करना था। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। ये दूसरी वाली सीढ़ी पे पहले मैं ये कर दूं, ये हो गया, ये हो गया, फिर ये हो गया। आपने सफाई से करना है। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। इसके जो साइड में दिख रहा है उस पे भी यही रंग कर देना है। ये दिख रहा है ना, सीढ़ी सी बन जाएगी। और इसके जो बीच में है, पहले तो यही रहने देते हैं, उसके बाद यहाँ पर हरा रंग भर देते हैं। ये जो रह गया है ये हरा हो गया, इसको अंदर अंदर भरने हैं। आप सफाई से भरोगे तो बहुत सुंदर लगेगा। ये हरा तो ये सीढ़ियों की तरह बन जाएगा। ये रह गया है, इसको कर दोगे, इसको कर दोगे, इसको कर दोगे, इसको कर दोगे, ठीक है। काले बॉक्स दिखने चाहिए। ये यहाँ पर हरा आ जाएगा, यहाँ पर हरा आ जाएगा, हरा आ गया, यहाँ पर भी हरा आ जाएगा, यहाँ पर भी हरा आ जाएगा, यहाँ पर भी हरा आएगा, ये भी हरा आएगा, ये भी हरा आएगा और ये भी हरा आएगा। इसके साथ में ये भी हरा आएगा, ये भी हरा आएगा, ये भी हरा आ जाएगा, ये भी हरा आ जाएगा, ठीक है। सुंदर सा भरोगे। उसके बाद आपने फिर से पर्पल ले लेना है, ये ले लिया, यहाँ पर पर्पल भरना है, यहाँ पर भी पर्पल भरना है, ये भी पर्पल भरना है, ये भी पर्पल भर दिया हमने। सेम रंग करते जाएंगे, ये सीढ़ियाँ सी बन जाएगी हमारी। ये भी करना है, ये भी करना है। ये हो गया। इसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पर हरा लेना है। ये हरा ले लिया, ये हरा ले लिया, ये हरा ले लिया। अगर आप मोम वाले कलर से करोगे तो ये देखो, अगर आप देख पा रहे हो, ये सीढ़ियाँ सी दिख रही हैं हमें उतरती हुई। काले डब्बे से दिखने चाहिए और सुंदर से बनाओगे। अब उसके बाद ये चींटी क्या कह रही है, देखो, मैंने इस टाइल जैसी एक मिठाई देखी है, क्या तुमने इस आकृति को किसी और पैटर्न में देखा है? जो ये हमें ये टाइल बताई गई थी ना, आप ये ध्यान से देख रहे हो, ठीक है, ये वाली देख रहे हो ना, ये वाली इस तरह की मिठाई होती है ना, बर्फ़ी हो गई या काजू कतली हो गई, वो ये चीज़ इसने देखी है। और ये कह रही है क्या तुमने इस आकृति को किसी और पैटर्न में देखा है, किसी दीवार पे, कपड़े पे, दरी पर या टोकरी में? तो ये आकृति हमने देखी है तो हम लिखेंगे हाँ, इस प्रकार के पैटर्न हमने देखे हैं। तो ये पेज नंबर हमारा 71 का काम पूरा हो जाता है। आप इसके अलावा भी कोई पैटर्न बना सकते हो। आगे एक खजाना है जिसको हमने करना है, खजाने की खोज है, ठीक है। पढ़ते हैं क्या है, पेज नंबर 72 पे है, आ, खजाने की खोज। जिस तरह खजाना छुपा होता है ना, तो उसके तक पहुंचने के लिए कुछ इशारे सीधा नहीं बताया गया होता है, घुमा घुमा के बताया होता है। उसी तरह हमें क्या है, इस पेज पे कुछ निर्देश दिए गए हैं, यानी कि हिंट दिए गए हैं। और यहाँ देखो दो लड़कियाँ हैं जो खजाने की खोज में जा रही हैं और यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं, कैसे कैसे चलना है वो बताया गया है। आइए हम करते हैं। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, फ्रैंक और जूही। ये देखो ये लड़की है, इसमें से इस लड़की का नाम फ्रैंक है, इसका नाम जूही है। इनकी माँ ने उनके लिए उपहार छुपा रखा। उपहार क्या होता है, गिफ्ट। जैसे आपको आपके मम्मी या पापा कह दे ना कि गिफ्ट वहाँ छुपा है, तो आप पूरा घर ढूंढ मारते हो। उसी तरह इन्होंने क्या है, जैसे ही इसकी मम्मी ने कहा ना भी आपके लिए उपहार है, गिफ्ट है, तो इन्होंने क्या है पूरे ये सारे इंस्ट्रक्शन फॉलो कर लिए, यानी कि निर्देश को माना और उस गिफ्ट तक पहुंच गई। लेकिन वे चाहती हैं कि वे दोनों मिलकर एक खजाने की तरह उसे ढूंढे। उन्होंने उन लोगों के लिए कुछ निर्देश लिखकर, यानी कि अपने दोनों बेटियों के लिए कुछ, ये देखो नहीं निर्देश लिखे हुए हैं 14 लाइनों में। क्या तुम जूही और फ्रैंक की मदद कर सकते हो ताकि वे अपना खजाना ढूंढ सके। चलिए हम फ्रैंक और जूही, ये जो दोनों लड़कियां हैं ना, फ्रैंक और जूही, इनको इनके खजाने तक पहुंचाने में इनकी मदद करते हैं। जैसे जैसे दिया गया वैसे बताते हैं।
सबसे पहला इंस्ट्रक्शन है, सबसे लंबे पेड़ से शुरू करो। चलिए हम सबसे पहले लंबे पेड़ ढूंढते हैं। यहाँ पर हमें एक ये पेड़, एक ये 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 ये, चार पांच पेड़ दिख रहे हैं। तो सबसे लंबा पेड़ कौन सा है हमारी नज़रों में? ये है। तो यहाँ से हमने शुरू करना है। चलिए हम ले लेते हैं सबसे पहले तो एक लाल रंग वाला ये मार्कर और इसको थोड़ा सा पतला कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से शुरू करते हैं तो ये ऐसे चलेगी, ठीक है। यहाँ से हमने स्टार्ट कर दिया। अब पढ़ते हैं आगे क्या है। दूसरे नंबर पे क्या दिया गया है, रास्ते पर आगे बढ़ो, ठीक है, बढ़ रहे हैं। छठे टाइल से बाईं ओर मुड़ो। अब आप देखो, आप ऐसे खड़े हो, ठीक है, आपका मुंह इस तरफ है, तो अब आपका ये जो राइट वाला जो हाथ होता है उसको आप बोलते हो दायां, ठीक है। मैं आपको लिख देती हूँ, यहाँ पर मैं आपको लिख देती हूँ राइट, राइट जो हाथ होता है हमारा उसको बोलते हैं दायां, और जो लेफ्ट हाथ होता है, उल्टा हाथ जिसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं बायां, ताकि आपको याद रहे, ठीक है। उल्टे हाथ को बायां, सीधे हाथ को दायां। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, छठे टाइल से बाईं ओर मुड़ो। बाईं ओर का मतलब क्या है, उल्टे हाथ की तरफ मुड़ना है हमने छठे टाइल से। चलिए हम देखते हैं, यहाँ से हमने शुरू किया तो हम चलते हैं छठे टाइल की ओर। यहाँ पर देखो गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ आकर रुक जाना है। तो चलिए पहले हम अपनी एरो इधर तक पूरी कर देते हैं, ये वाली यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका मुंह, अगर मैं आकृति बनाऊं, ऐसे चल रहे हो ना आप, आपका मुंह इस तरफ है, तो अब आपका सीधा हाथ ये होगा, उल्टा हाथ ये है, लेकिन आपने बाएं ओर मुड़ना है तो उल्टी हाथ की ओर मुड़ना है, यानी कि इस तरफ मुड़ना है। चलिए इसको भी हम बना देते हैं, यहाँ हम मुड़ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या लिखा हुआ है, हम यहाँ तक पहुँच गए थे ना, हम यहाँ छठे टाइल से बाईं ओर मुड़ो, यहाँ तक चले गए थे। कुछ कदम चलने के बाद तुम्हें अपनी दाईं ओर एक पौधा दिखेगा। कुछ कदम चलो और दाईं ओर देखो। अब ये देखो, यहाँ से हम मुड़ चुके थे, अब कुछ कदम चले हैं हम, यहाँ चले गए दाईं ओर। अब आपका मुंह इस तरफ है ना, ऐसे चल रहे हो, तो दाईं ओर क्या है, सीधे हाथ ये वाला हो जाएगा। सीधे हाथ की तरफ तुम्हें एक पौधा दिख रहा है, ये पौधा है ना, हमें दिख गया है। चलिए आगे देखते हैं क्या कहा गया है।
पौधा दिखेगा। इस पौधे के सबसे पास खेल रहे बच्चे की फ्रॉक में रंग भरो। अब ये पौधा हमें दिखा था ना यहाँ पर, इस पौधे के पास कौन सा बच्चा खेल रहा है, ये। अब इसको रंग भरना है हमने। चलिए इसकी फ्रॉक में हम सुंदर सा रंग भर देते हैं। सबसे ज़्यादा हमें लाल रंग पसंद होता है तो हम इसको लाल रंग से कर देंगे। आपने सुंदर से दो रंग तीन रंग में कर देना है। मैं यहाँ पर कर देती हूँ इसकी फ्रॉक को रंग, और बड़ी ही सफाई से करना है। आप इसमें फूल भी बना सकते हो, जो मर्ज़ी कर सकते हो, और रंग बाहर ना निकले ताकि गंदा ना लगे। ये हमने इसकी फ्रॉक में रंग कर दिया है, ठीक है, सुंदर लग रही है ना। अब उसके बाद क्या लिखा हुआ है, हमने जैसे कहा था वैसे कर दिया। उसके बाद क्या है, ये फ्रॉक में रंग हो गया। पौधे से फिर चलना शुरू करो। अब हम पौधे से फिर चलना शुरू कर देते हैं। ये देखो, ये हमारा पौधा था ना, यहाँ पर आ, यहाँ पर हमारा पौधा था, इससे हम फिर चलना शुरू कर देते हैं। यहाँ तक पहुँच जाएंगे। चलिए पहले हम पहुँचा देते हैं, ये इससे चले, ये रहा, ठीक है। अब उसके बाद देखो आगे रास्ता ख़त्म है ना, यहाँ देखो रास्ता ख़त्म है। अब देखो क्या कहते हैं हमें, यहाँ पर देखते हैं हम पीछे, यहाँ थे, यहाँ पहले हम यहाँ पर यहाँ तक चल देते हैं और ये बंद कर देते हैं। इधर देखते हैं अब क्या है। अब देखो क्या है, पौधे से फिर चलना शुरू कर दिया। चौथे टाइल से दोबारा बाएं, बाएं क्या होता है, उल्टे हाथ की तरफ मुड़ो। कौन सी टाइल से, चौथे टाइल से। तो हम पहले चौथी टाइल पे चलते हैं। यहाँ देखो एक दो तीन चार, चौथी टाइल्स होगी। चौथी टाइल के बाद हमें क्या करना है, बाईं, यहाँ से एक मिनट, यहाँ से हमें क्या बताया गया था सातवें नंबर से, हम दोबारा से पौधे से चल के हम आगे आ गए थे ना, चौथे टाइल से दोबारा बाएं मुड़ना है। तो हम चौथी टाइल पे चलेंगे, यहाँ चलते हैं। यहाँ देखो एक दो, एक दो तीन चार, ठीक है, चौथी टाइल पे आ जाएंगे। यहाँ तक पहले हम टाइल पे निशान लगा लेते हैं, ये यहाँ तक आ गए। अब फिर बाएं मुड़ना है, यानी कि उल्टे हाथ की तरफ यहाँ मुड़ना है, तो हम यहाँ चल पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, दोबारा बाएं मुड़ गए। रास्ते में आ, रास्ते में तुम पाओगे कि चौथी टाइल का कोना टूटा हुआ है। हम देखते हैं चौथी टाइल का कोना टूटा हुआ है। एक दो तीन चार, चार टाइलें चल के हमने कोना देखा है, ये टूटा हुआ है। चलिए पहले हम इसका रास्ता बना देते हैं। यहाँ तक हम पहुँच गए हैं चलते चलते, ठीक है। कोना टूटा हुआ है, मिल गया हमें, सही चल रहे हैं हम।
आगे क्या है, तुम्हें वहाँ ज़मीन पर एक गेंद और एक बैट पड़े हुए मिलेंगे, उन्हें उठाना नहीं मत, केवल उनके चारों ओर गोल घेरा बना दो। चलिए हम क्या करते हैं, इसके पास देखते हैं। यहाँ से आप देख पा रहे हो, यहाँ टूटी टाइल के पास पहुँच गए। इसके पास हमें ये बैट बॉल, इसको गोल घेरा बनाना है। चलिए हम इस पे गोल घेरा बना देते हैं, उठाना नहीं है, गोल घेरा बना दिए। ये हो गया हमारा। आगे देखो क्या कहते हैं, गोल घेरा बना दो। उसके बाद क्या किए हैं, आगे बढ़ो और दाएं मुड़ो। दाएं का मतलब ये देखो राइट हैंड की साइड, सीधे हाथ की तरफ मुड़ना है। आगे बढ़ रहे हैं यहाँ से हम, ये देखो अब आगे मुड़ जाते हैं, आगे गए और सीधे हाथ की तरफ इस तरफ होएगा तो हम सीधे हाथ की तरफ मुड़ गए। यहाँ एरो लगा देते हैं। इसके बाद हम ऐसे चल पड़े हैं, ठीक है। उसके बाद देखो क्या कह रहे हैं, तुम्हें आगे बढ़ो और दाएं मुड़ो, मुड़ गए हम, ठीक है। तुम्हें एक आम का पेड़ दिखेगा, पेड़ पर कुछ आम भी है, दिख रहे हैं, दिख रहे हैं ना। पेड़ पर ग्यारह आमों में रंग भरो। कितने में भरना है, ग्यारह में। चलिए हम सीधा देखते हैं, आम का पेड़ दिखता है। ये देखो हम सीधा जा रहे हैं, इस तरह से जा रहे हैं ना, तो हमें यहाँ आते ही हमें ये वाला आम का पेड़ दिख गया। इस पे ये आम लगे हुए हैं, तो इसमें किसी भी ग्यारह आमों पर, इलेवन मैंगो पर हमें रंग भरना है। तो हमें पता है आम पर पीला रंग होता है, तो हम यहाँ पर पीला रंग सेलेक्ट करेंगे पहले, ठीक है। फिर उसमें ग्यारह आमों पर रंग भरना है। चलिए मैं भरती हूँ, आप गिनते जाना। एक, दो, तीन, चार, पाँच, आपने अच्छे से भरना है। छः, ये हो गए सात, ये हो गए आठ, ये हो गया नौ, दस और ये हो गया ग्यारह। हमने क्या किया, ग्यारह आमों पर रंग भर दिया। अब उसके बाद देखो क्या कह रहे हैं, आम के पेड़ के आसपास कुछ घास बनाओ और रास्ते पर फिर से चलना शुरू करो। चलिए हम आम का पेड़ है, ये रहा हमारा आम का पेड़, ठीक है। इसके आसपास हमने कुछ घास बनानी है और फिर चलना शुरू करना है। घास किस रंग की होती है, हरे। चलिए हम हरा रंग ले लेते हैं पहले, ये ले लिया हमने। ये घास बनाते हैं ऐसे, ठीक है। इस तरह से आपने घास बना देनी है। ये हमने घास बना दी और फिर हमने क्या करना है, चलना शुरू कर देना है। हम लाल रंग लेके चल रहे थे, चलिए हम लाल रंग ले लेते हैं फिर से और ये हम चलना शुरू कर देते हैं। ये चले जा रहे हैं, हमें कहा नहीं गया रुकने के लिए, तो हम इसको पूरा चल लेते हैं। यहाँ तक हम चल के आ गए। अब देखते हैं क्या कह रहे हैं, आम के पेड़ के आसपास कुछ घास बनाओ, हमने बना दी और रास्ते पर फिर से चलना शुरू करो। अब तेरहवें नंबर पे क्या है, जब तुम सीधा चलोगे तुम्हें एक घर दिखेगा। तेरहवें नंबर पे हम देखो घर दिखा है, जैसे ही हम सीधा चल रहे हैं ये हमें घर दिख गया है। घर है ना, ये दरवाज़ा है, ये खिड़कियाँ लगी हुई है, ये छत है, तो हमें दिख गया है, सही हम पहुँच गए हैं। चौदहवें नंबर पे क्या लिखा है, उस घर के पीछे, उस घर के पीछे एक झोला है, झोला मतलब थैला है, उसे खोलो और तुम्हें उसके अंदर कुछ मीठा सा मिलेगा। अब जरा बताओ फ्रैंक और जूही की माँ ने झोले में क्या रखा होगा। चलिए देखते हैं, झोला है तो यहाँ आप मेरे साथ ध्यान से देखोगे, ये घर है, ये घर के पीछे झोला रखा हुआ है, ठीक है, तो ये उनको झोला मिलेगा। चलिए हम पहले झोले तक पहुँचा देते हैं। ये घर के ऐसे आके ये इनको झोला यानी कि जो खजाना था वो मिल गया है, ठीक है। तो अब इसमें क्या हो सकता है, हमने पूरे रास्ते में देखा यहाँ आम के पेड़ थे, तो मीठी मीठी चीज़ कह रहे हैं, तो उसमें क्या होंगे, आम होंगे। कौन से होंगे, मीठे मीठे आम। तो हम यहाँ पर लिख देंगे मीठे मीठे आम होंगे। उस झोले में पूछे हैं ना भी क्या होंगे, आइडिया लगाना है, तो उसमें क्या होगा, मीठे मीठे आम होंगे। इस तरह से देखो आपका पेज नंबर यहाँ पर देख पा रहे हो बहत्तर और पेज नंबर तिहत्तर, ये दोनों का काम पूरा होकर ये आपका चैप्टर पूरा हो जाता है। यहाँ पर सिर्फ आपने ये ध्यान रखना है, अगर आप ऐसे मुंह करके खड़े हो, मान लो ये मुंह आप ऐसे खड़े हो, ये आपका ये हाथ है और आपका चेहरा इस तरफ है, इधर देख रहे हो, तो ये आपका सीधा हाथ होता है ना, तो इसको बोलते हैं हम दायां, ठीक है। ये आपका उल्टा हाथ होता है लेफ्ट, इसको बोलते हैं बायां। इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है और आपने अपने आप को कल्पना करना है, जैसे जैसे ये जा रही है अभी आप जा रहे हो उस रास्ते पे, तो आपका हमेशा नक्शा सही आएगा। इस तरह से ये देखो हमारी ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया, पेज नंबर बहत्तर और तिहत्तर का काम पूरा हो गया है। धन्यवाद।